बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my YouTube channel bilal programmer. Friends, आज के इस लेक्चर में हम लोग जो है circumference फाइंड करेंगे। इसका हमारे पास फार्मूला होता है टू पाई आर। इसका हमारे पास ये फार्मूला होता है टू पाई आर। तो अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के आइकन को प्रेस करें ताकि आपके पास मेरे आने वाली लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। मैंने ऑलरेडी स्कैनर क्लास लगाई हुई है, इंपोर्ट किया हुआ है एक फाइल लाइब्रेरी फाइल को, जिसकी वजह से हमारे पास स्कैनर होगा। ये ऑलवेज यूज़ होगी क्योंकि हम लोग यूज़र वैल्यू जो है वो गेट करते हैं। मैं लिखूँगा यहाँ पर फ्लोट। फ्लोट क्यों लिख रहा हूँ? क्योंकि हमारे पास जो पॉइंट्स में वैल्यू होती है फ्लोट हमारे पास था फार्मूला, इसका फार्मूला हमारे पास था two pi R, two pi R यानी कि इसके अंदर रेडियस हम लोग ने फाइंड करना है। तो रेडियस हम लोग फाइंड आउट करें, करने के लिए हम लोग लिखेंगे आर, हमारे पास हो गया रेडियस। पाई की वैल्यू हमारे पास क्या होती है, पी आई इक्वल टू, उसके बाद हम लोग लिखेंगे फ्लोट, फिर हम लोग जो है यहाँ पर इसकी वैल्यू लिख देंगे 3.14। हम लोग ये लिखा, फिर एक कल का नाम का variable बनाएंगे जो कैलकुलेट करेगा इनकी वैल्यू को। हम लोग लिखेंगे system, system dot out dot print enter your. Basically हमारे पास जो, आ, जो आर होता है वो हमारे पास रेडियस होता है, इंटर यूर रेडियस। हम लोग जो है वो रेडियस को इंटर करेंगे। इसके लिए हमारे पास variable नेम था r is equal to z dot next float, next float. उसके बाद हम लोग जो है सी एल वैल्यू गेट होगी, फिर हम लोग कैलकुलेट करेंगे। कैलकुलेट का फार्मूला हमारे पास क्या था, टू multiplication पाई, टू पाई, उसके बाद हमारे पास क्या था आर। आप लोग इस तरह भी कर सकते हैं कि ये डायरेक्ट वैल्यू को भी जो है आप लोग जो है वो यहाँ पर लिख सकते हैं। अगर ऐसे लिखना चाहें तो ऐसे भी लिख सकते हैं, नो इशू, जो आपका दिल करे। हम लोग अब लिखते हैं यहाँ पर system dot out dot print L N, और यहाँ पर हम लिखते हैं your circumference. हम लोग अब यहाँ पे लिखते हैं प्लस सी एल और उसके बाद प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करते हैं। ये हमारे पास फार्मूला है, इस फार्मूला आप लोगों ने ऑलवेज याद रखना है। रेडियस मैं यहाँ पर देता हूँ seventy eight point seventy eight point ninety nine eight. Then मेरे पास, अ, यूर circumference हमारे पास क्या आ जाएगा four nine five point nine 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 four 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 five, ये हमारे पास आ जाएगा। circumference क्या होता है, बेसिकली हमारे पास एक रेडियस हो या या एक हमारे पास, अ, जो एरिया हो उसके साथ जो हल्का सा टच कर रही हो लाइन, उसको circum-, अ, circumference कहते हैं। इस तरह से कह सकते हैं कि अगर हमारे पास एक घर है तो घर के साथ अगर हमारे पास रोड अगर अटैच हो रही है या रोड टच करके जा रही है तो हम लोग चेक कर सकते हैं वो कितनी रोड टच कर रही है कितने एरिया के साथ। इस तरह से हम लोग इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको लेक्चर समझ आ गया होगा। तो अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।